नमस्ते, नमस्कार, जय जगन्नाथ। मैं श्रीकांत आपको स्वागत करता हूँ Life2Explore में। आपको तो टाइटल देख के मालूम पड़ गया रहेगा कि हम ये जो camper van है वो बेच रहे हैं। क्यों बेच रहे हैं वो आपको जानने के लिए ना और एक एपिसोड वेट करना पड़ेगा। नेक्स्ट एपिसोड में आपको मालूम पड़ जाएगा कि हम ये क्यों बेच रहे हैं, क्या ऐसा मजबूरी आया जो कि बेचना पड़ रहा है। लेकिन बेचने से पहले मैं सोचा कि एक कंप्लीट Video बना ले, बना लिया जाए पूरा camper van के ऊपर, हमने क्या-क्या मॉडिफिकेशन किया था, क्योंकि जो मैं लास्ट एक दो Video बनाया था वो काफ़ी पहले बनाया था। अभी भी बहुत सारा कमेंट्स आ रहे हैं कि ये कैसा गाड़ी है, कौन सा गाड़ी है, क्या मॉडिफिकेशन हुआ है, उसके बारे में कमेंट्स आ ही रहा है कंटिन्यूसली। तो सोचे कि बेचने से पहले क्यों ना और एक Video बना लिया जाए। तो डिटेल में आपको बताता हूँ ये क्या मॉडिफिकेशन है। आप जैसे कि देख रहे हो हम ऑलरेडी एक कैंपिंग ट्रिप पे हैं। कैंपिंग तो नहीं है, पिकनिक ट्रिप में है। आप अगर पिछले ब्लॉग देखे होंगे तो आपको डिटेल में मालूम पड़ेगा कि हम कौन सा जगह पे पिकनिक किए। बहुत ही यूज़फुल रहता है ये गाड़ी। तो ये है 2018 मॉडल Maruti EECO। आप अगर नया गाड़ी ख़रीदते हो तो आपको तो ऐसा नहीं मिलेगा। इधर एक बीच में ना एक सीट आता है, जैसे कि नॉर्मल सारे कार में आता है, एक स्टॉक सीट आता है। तो हमने क्या किया, ये स्टॉक सीट को रिमूव कर दिया बीच में से। तो ड्राइवर सीट से और को पैसेंजर सीट से पीछे वाला जो पूरा एरिया है ना, हमको ये पूरा मिल गया मॉडिफिकेशन करने के लिए। एक पूरा ओपन स्पेस मिल गया रूम जैसा, और उसको हमने हमारे हिसाब से जस्ट सीट अरेंजमेंट किया। और आपको बता दूं कि 2018 जो Maruti EECO है उसमें इवन पावर स्टीयरिंग भी नहीं है, एकदम बेसिक गाड़ी है, कोई फीचर्स नहीं है। आ, सिर्फ एसी आता है इसमें, फाइव सीटर, जो सेवन सीटर मॉडल है उसमें एसी भी नहीं आता। आ, ये फाइव सीटर मॉडल तो एसी भी है इसमें। तो जो मॉडिफिकेशन है ये एकदम बेसिक सा मॉडिफिकेशन है। आप जैसे कि देखोगे ये ये जो कुशन आपको दिख रहा है बेड वाला, ये कस्टम मेड है और फोल्डेबल है। एक मिनट मैं आपको दिखाता हूँ। इसको निकाल दिया मैंने। आप जैसे देख सकते हो कि ये फोल्ड हो सकता है आराम से। थोड़ा मेसी है क्योंकि हम ऑलरेडी एक ट्रिप में हैं। तो दो बॉक्स है, आप ये बॉक्स देखो, एक बॉक्स ये है, दूसरा जो बॉक्स है इसके पीछे, एक मिनट में ये निकालता हूँ।
ये देखो, और एक बॉक्स ये है, ये थोड़ा सा कम हाइट का है, इतना हाइट है, और ये बड़ा सा हाइट है। ये डिफरेंस क्यों है? क्योंकि ये पूरा फ्लैट सरफेस नहीं है, ठीक है, ये फ्लैट सरफेस से ये थोड़ा सा हाइट में है, तो ये कंपनसेट करने के लिए ये बॉक्स को, ये छोटा सा बॉक्स बना। ये मेरा kitchen drawer है और ये पूरा as a storage box use होता है। और एक बॉक्स ये पीछे ड्राइवर सीट से पीछे, और ये बॉक्स, ये दोनों को जोड़ने के लिए मैं ऐसे कस्टम प्लाईवुड का बोर्ड बनाया है। और ये दोनों बोर्ड, ये जो बेसिकली चार बोर्ड्स में से बेड का स्ट्रक्चर बनता है, ये इसमें है, आप देख सकते हो। ये सब स्क्रू में डाल के ऐसा रखा है, इसमें भी सेम टू सेम है, आप देख सकते हो। और ये जो सपोर्ट है ना, इसके ऊपर रहता है, इसके ऊपर रहता है। तो ऐसा चार डालने के बाद ये पूरा पीछे वाला एरिया एज ए बेड बन जाता है। और मैं इसको रिटेन करने के लिए, इसका ओरिजिनलिटी रिटेन करने के लिए जो बैक सीट है, बैक सीट को हमने रिटेन किया, स्टॉक वाला बैक सीट है। और पीछे वाला जो ड्रॉयर है ना, उसमें ही हमने कनेक्ट कर लिया, आ, क्या बोलते हैं, लोहे का जो स्क्रू आता है ड्रिल करके उसको कनेक्ट कर लिया। ये आप देख सकते हो पूरा स्टोरेज बॉक्स है, कैंपिंग वाला सारे चीज़ हमारा रहता है इसमें, काफ़ी सामान आ जाता है इसमें। फिर बाकी का सामान ये दोनों बॉक्स के अंदर का जो हिस्सा है, ये आप देख सकते हो बहुत सारा सामान ऐसे ही रखा हुआ है, तो इसमें भी बहुत सारा सामान आता है। और दो बॉक्स है मैं बोला राइट, ये एक बड़ा सा बॉक्स है, पीछे वाला बॉक्स को मैं दिखा देता हूँ, ये है, ये आप देख सकते हो किचन वाला मल्टीपर्पज़ ड्रॉयर, ऐसा लैचेस है ताकि ये बाहर ना आए। ये एक जस्ट सिंपल सा बेसिक टू ड्रॉयर्स है, आप अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हो। जनरली हम सारे आ, मसाला का डब्बा या थोड़ा बहुत यूटेंसिल्स, ये हमारा पोर्टेबल स्टोव जो कि आपने बहुत देखा रहेगा हमारा ऐसा पिकनिक ट्रिप में या कैंपिंग ट्रिप में, तो ये सब हम ऐसे ही स्टोर करते हैं। और ये जो सीट है ना, ये सीट यही बॉक्स में ही इधर कनेक्टेड है, मैं दिखा नहीं सकता अभी फ़िलहाल, इधर स्क्रू में से कनेक्टेड है, इसलिए ये रिटर्न किया, ओरिजिनलिटी इसका रिटर्न किया। आप अगर बाहर से देखोगे ना, ऐसा लगेगा नहीं कुछ मॉडिफिकेशन हुआ है ये गाड़ी में। और वैसे ये बेसिक सा मॉडिफिकेशन है, सीट वाला मॉडिफिकेशन है, तो ज़्यादा कुछ तो कॉम्प्लेक्स मॉडिफिकेशन ऐसा लग नहीं रहा है, या आ, पता नहीं आर टी ओ वार टी ओ का जो क्लियरेंस चाहिए रहता है, ऐसा पता नहीं, मुझे नहीं लगता ऐसा कुछ चाहिए रहेगा।
और एक मैं एडिशनल सेटअप किया है, ये ये भी काफ़ी यूज़फुल रहा हमको। ये देख रहे हो, ये ऐसा लैचेस आता है, अमेजन से मैंने लिया था। फिर ये जो बॉक्स है ना, स्टोरेज बॉक्स, ये स्टोरेज बॉक्स में ऐसा कनेक्ट हो जाता है, तो ऐसा बाहर निकल सकता है, चाहे उसमें कुछ काटना है या पानी का बॉटल रखना है, मल्टीपर्पज़ यूज़। फिर इसको ऐसा क्लिक करके ऐसा ऐसा फोल्ड हो जाता है। बहुत ही बढ़िया सिंपल सा सेटअप। इसका जो लेंथ होता है 5.8 इंच के आसपास है। आपको अगर नहीं चाहिए ये वाला बैकरी बैकरेस्ट नहीं चाहिए तो इसको अगर आप रिमूव कर दोगे तो और थोड़ा ज़्यादा स्पेस आपको मिल जाएगा। छः फीट तक आदमी आराम से सो सकता है। लेकिन आप अगर उसको रिटर्न करना है तो थोड़ा इसका हाइट कम हो जाता है। मैंने इधर थोड़ा गैप रखा है क्योंकि ये जो है ना, ये पीछे वाला शिफ्ट आ सकता है, तो इसके लिए मैं थोड़ा गैप रखा। और इसमें भी मारुति का कुछ तो है, तो मुझे लगा कि सर्विसिंग करने के टाइम पे यूज़ हो सकता है, इसलिए मैं ज़्यादा पीछे नहीं किया ये बॉक्स को। तो बेसिकली दो box connected with four custom ply boards, फिर एक कस्टम कुशन मैंने खुद बनाया कारपेंटर को लेके, जो कि ये आपने देखा कि पहली बार जब मैंने वीडियो शुरू किया पूरा बेड का प्लेटफॉर्म बन जाता है। फिर ये मैंने तो तकिया वकिया तो वैसे हर कोई बना सकता है, कारपेंटर कुशन वाले। तो ये पूरा परफेक्ट सेटअप। हमने इतना सारा कैंपिंग ट्रिप में गए, अभी भी फ़िलहाल ऐसा पिकनिक ट्रिप में है, बहुत ही कन्वीनियंट रहता है। फिर आपको और ज़्यादा कन्वीनियंट बनाने के लिए ऐसा चेयर्स आता है, डिकाथलन से आता है, अमेजन से, फ्लिपकार्ट से आप खरीद सकते हो ऐसा कैंपिंग चेयर्स, स्टूल जैसा। फिर ऐसा फोल्डिंग वाला टेबल भी आता है, बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप का फोल्डिंग टेबल आता है। आप अमेजन में, फ्लिपकार्ट में कैंपिंग टेबल करके सर्च करो, आपको जैसा हिसाब चाहिए वैसा आप खरीद सकते हो। अलग अलग टाइप का पूरा सब कैंपिंग इक्विपमेंट मिलता है। और फिर पानी, लोग पूछते हैं पानी का क्या इंतज़ाम। पानी का इंतज़ाम भी बहुत ही बेसिक है। हम ये तो बहुत आपको पता रहेगा कि ये कॉमन है, ट्वेंटी लीटर वाला जो कैन आता है। फिर आप ऐसे गैजेट ले लो, यूएसबी रिचार्जेबल, आप ऐसा क्लिक करो, पानी आ गया। ये एकदम बेसिक सेटअप है, ये इसका कुछ ढाई सौ रुपये का खर्चा में आ जाता है। और फिर आइस बॉक्स, फ्रीज बॉक्स आप ले सकते हो सामान रखने के लिए, मतलब अप टू ट्वेंटी फोर आवर कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसा सब बहुत सारे कैंपिंग गैजेट्स आते हैं जो कि इस्तेमाल करके आप ऐसा एक आराम से camper van का जुगाड़ कर सकते हो।
क्या आयुष्मान? कुछ नहीं। आप वैसे जब चाहो इसको आराम से सिक्स सीटर बना सकते हो, जब चाहो बेड मोड डाल के पूरा एज ए कंफर्टेबल बेड बना सकते हो कैंपिंग करने के लिए। अभी देखो ये एक हो गया, ये साइड एक हो गया, ये जो चार है इसको आप निकाल दो एक एक करके, फिर नॉर्मल हो जाएगा ये। आप देख सकते हो इधर बैठ सकते हो, फिर इधर भी बैठ सकते हो चाहिए तो, ये सारे निकल जाता है। और निकल के मैं ऐसा पीछे वाला जो जगह है इधर मैं रख देता हूँ। तो ऐसा ये कन्वर्ट होता है सिक्स सीटर से नॉर्मल एक बेड मोड में। वैसे सिक्स सीटर गाड़ी नहीं है, फाइव सीटर है, लेकिन आराम से दो दो ऐसा आराम से कंफर्टेबली बैठ के जा सकते हो। तो इसको बेड को डाल दें। आपने बहुत बार हमारा वीडियो में देखा रहेगा कि हमने इसमें सो के बैठ के, अभी हमारा पेरेंट्स भी आए थे तो आपने देखा रहेगा कि, कि आराम से सो के जा सकते हैं। बुज़ुर्गों के लिए भी बहुत ही बढ़िया रहता है, पैर फैला के सो सकते हैं, बैठ सकते हैं। काफ़ी बढ़िया लगा। पूरा बेसिक सा गाड़ी है, ज़्यादा कुछ फीचर्स वाला नहीं है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा यूटिलाइज्ड, बहुत ही बेनिफिट वाला गाड़ी है। बहुत सारा क्वेश्चन आता है कि आप इसका लॉन्ग टर्म रिव्यू बनाओ। वैसे मैं फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर चला चुका हूँ ये गाड़ी को, लगभग पाँच साल के आसपास होने वाला है, अक्टूबर में पाँच साल हो जाएगा। तो मैं बताता हूँ मेरा ओनरशिप रिव्यू। हमने मनाली गए, वो भी बेंगलुरु से उधर तक पूरा ड्राइव करके, फिर स्पीति भी गए और उत्तराखंड भी गए। बहुत सारा कॉम्प्लिकेटेड रोड, बहुत डिफ़िकल्ट टेरेन में हमने गाड़ी चलाया। अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी इश्यू नहीं है गाड़ी में। इवन नॉर्मल जो मेंटेनेंस हमारा जो सर्विस करते हैं उसके अलावा कोई प्रॉब्लम नहीं है गाड़ी में। अभी मैं क्या उसका ओनरशिप रिव्यू बताऊँ, आता है। और माइलेज माइलेज जो है fifteen to sixteen kilometre per litre अभी भी देती है गाड़ी, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसका। मैंने टायर चेंज कर दिया नया चार टायर चार, क्योंकि हमने इतना डिफ़िकल्ट टेरेन में गाड़ी चलाया, उसका ऑलमोस्ट चला गया था टायर। तो चार हमने टायर चेंज किया, माइलेज के बारे में बताया, ओनरशिप रिव्यू बताया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और गाड़ी जो है रियर व्हील गाड़ी है। रियर व्हील गाड़ी का बेनिफिट ये रहता है कि आप पहाड़ी वाला इलाका है, पिच रोड नहीं है, तारमाक रोड नहीं है और थोड़ा सा ऑफ रोड वाला है, तो भी आराम से चढ़ जाती है विदाउट एनी प्रॉब्लम। तो परफॉर्मेंस वाइज गाड़ी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप अगर कंफर्ट देखते हो तो कंफर्ट में थोड़ा कमी आ सकता है, क्योंकि ये नॉर्मल गाड़ी जैसा एसयूवी गाड़ी में जैसा सीट कंफर्ट रहता है वो उतना कंफर्ट नहीं है। हाँ, वो अलग बात है कि हमको इतना अनकंफर्टेबल कभी फील नहीं हुआ, हमको ऐसा कुछ फ़र्क ही नहीं पड़ा। बट हो सकता है आपको इतना कंफर्टेबल ना लगे क्योंकि पावर स्टीयरिंग नहीं है, गाड़ी एकदम बेसिक सा है, सीट भी एकदम बेसिक सा है, तो इट डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन। मुझे तो इतना कुछ फ़र्क नहीं पड़ा। गाड़ी अब तक बहुत ही परफेक्ट गाड़ी है।
मजबूरी तो आपको मालूम पड़ जाएगा नेक्स्ट ब्लॉग में क्यों बेच रहे हैं। उम्मीद करता हूँ मैंने ऑलमोस्ट सब कुछ कवर किया। और एक चीज़ आता है, क्या ये लीगल है मॉडिफाई ऐसा करना, आरटीओ क्लियरेंस का क्या? अभी देखो मैं बोल रहा हूँ कि ये जो गाड़ी है ना, ये सीट अरेंजमेंट है बस। मैंने जो आरसी में आता है वाइटल कंपोनेंट, उसमें कुछ भी छेड़छाड़ नहीं किया, सिर्फ दो बॉक्स वो भी स्क्रू से कनेक्ट करके कनेक्ट हुआ है, टेम्पररी अरेंजमेंट। जब चाहे हम डिसमेंटल करके ओरिजिनल सीट उसमें डाल सकते हैं। तो मुझे नहीं पता ये लीगली अलाउड है नहीं अलाउड है, मैं सिर्फ सीट का अरेंजमेंट किया। लेकिन बहुत सारा मेरा वकील फ्रेंड है, उनसे पूछा तो बोलता है this is completely legal, not a problem, ये चैलेंज कर सकते हैं हम कोर्ट में, क्योंकि ये सीटिंग का जस्ट अरेंजमेंट किया, बाकी कुछ टच नहीं किया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन मैं इसके बारे में नहीं जानता हूँ सही है गलत है, मुझे चाहिए था ऐसा, ऐसा कुछ मैंने बनाया, अभी तक कन्वीनियंट है, अच्छा लगता है मुझे, मैं यूज़ कर रहा हूँ, अभी तक कोई प्रॉब्लम आया नहीं, कोई आरटीओ से नहीं, कोई पुलिस नहीं। बहुत सारा लोग देख के, इवन पुलिस वाले चेक भी किया, दे अप्रिशिएटेड, उनको भी बहुत अच्छा लगा। बहुत लोग मेरे कॉन्टैक्ट भी लिया ऐसा मॉडिफिकेशन करने के लिए, तो उसके बारे में और क्या बताऊँ। हाँ, और क्या मुझे याद नहीं आ रहा है, और क्या कुछ कवर कर सकें क्या इसके बारे में। हाँ, आप अगर चाहते हो कौन मॉडिफाई किया है इसको, उसका कारपेंटर कॉन्टैक्ट, अगर रियली आपको वही कारपेंटर से करना है बेंगलुरु में, तो मैं उसका डिटेल दे सकता हूँ। लेकिन एक्चुअली ना कोई भी कारपेंटर इसको मॉडिफाई कर सकता है, इसमें कुछ नहीं है। दो बॉक्स है सिर्फ, एक स्टोरेज बॉक्स, एक मल्टीपर्पज़ ड्रॉयर, दोनों को कनेक्ट हुआ है चार कस्टम बोर्ड्स में से, और ये जो दो, दो बॉक्स है ड्रिल करके फिक्स किया हुआ है। इतना सिंपल है कि कोई भी कर सकता है। मैंने सारे मेजरमेंट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो आप एक Maruti EECO लेके कोई भी कारपेंटर के पास जाओ, ये वीडियो दिखाओ, उनको समझ में आ जाएगा, कोई भी उसको मॉडिफाई कर सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आ, बस मुझे यही शेयर करना था आपसे कि इतना लंबा चौड़ा मेमोरी हमारे साथ जुड़ा हुआ, इतना प्यारा सा गाड़ी हमारे साथ, हमारा पूरा आ, इतना मेमोरी के साथ, इतना आ, बोलते हैं ना ब्यूटीफुल मोमेंट के साथ हमारे साथ रहा ये गाड़ी। और इसको बेचने में ओबियसली थोड़ा तो तकलीफ हो ही रहा है, लेकिन क्या कर सकते हैं, बोलते हैं ना। इससे पहले भी मेरे पास हुंडई इयोन था, जो कि हमने साढ़े छः साल इससे भी ज़्यादा चलाया, उसमें से भी बहुत सारा मेमोरी जुड़ा हुआ है, साउथ इंडिया पूरा कवर किया था उसमें, लेकिन उसको भी छोड़ के ये लेना पड़ा। ये ये जाने के बाद कोई दूसरा आएगा, तो ऐसा चलता रहेगा, ये तो लाइफ का हिस्सा है, एक चीज़ को पकड़ के कितना दिन चले। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये पूरा वीडियो अच्छा लगा रहेगा। मिलते हैं फिर से नेक्स्ट ब्लॉग में। Till then take care, bye bye, जय जगन्नाथ।